हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है ST PETER'S LAW ACADEMY में। मैं जेडी उपाध्याय आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। और आज इस वीडियो का मुख्य उद्देश्य है उन थ्री new लॉज के इनैक्टमेंट, एनफोर्समेंट और रिप्लेसमेंट के बारे में। तो जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि आज का विषय रहेगा हमारा वो थ्री new लॉज कौन-कौन से हैं, उनका इनैक्टमेंट कैसे हुआ है, उनका एनफोर्समेंट कैसे होगा और उन थ्री लॉज ने किन किन लॉज को रिप्लेस किया है या रिपील किया है। तो मैं बता देना चाहता हूं, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज ने तीन नए बिल पास किए और उन तीनों नए जो बिल थे उनका नाम था बीएनएस, दैट मींस भारतीय न्याय संहिता 2023। दूसरा बिल था जिसका नाम था बीएनएसएस, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, और जो थर्ड बिल था जिसका नाम था बीएसए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। उन तीनों ही बिल को ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर 2023 को प्रेसिडेंट ने असेंट दे दी और वो तीनों बिल कानून बन गए। तो मैं बता देना चाहता हूं कि जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, उन थ्री new लॉज के बारे में फर्स्ट जो लॉ है उसका नाम बीएनएस है, 2023 का नया लॉ है और इसको हम समझ सकते हैं कि यह सब्सटैंटिव क्रिमिनल लॉ है, यह ऑफेंसेस को डिफाइन करता है और उनके लिए पनिशमेंट प्रिस्क्राइब करता है, जिसका एक्ट नंबर है 45 2023। साथ ही साथ जब सेकंड लॉ के बारे में आप जानेंगे उसका नाम है बीएनएसएस 2023, जिसका एक्ट नंबर है 46 ऑफ 2023। ये एक प्रोसीजरल लॉ है, ठीक है। साथ ही साथ जब आप थर्ड new law को देखेंगे उसका नाम है बीएसए, दैट मींस भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023, और इसका भी एक्ट नंबर है 47 ऑफ 2023। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये जो थ्री new लॉज हैं ये जब लाए गए तो इनका इनैक्टमेंट किस डेट को हुआ? इनैक्टमेंट डेट वो डेट होती है जिस डेट को किसी पर्टिकुलर बिल पर प्रेसिडेंट के साइन हो जाते हैं या स्टेट लेजिस्लेचर के रेफरेंस में देखोगे तो गवर्नर के साइन हो जाते हैं। तो ये जो थ्री लॉज हैं ये सेंट्रल के लॉ हैं, तो इन पर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर 2023 को इंडिया के प्रेसिडेंट ने साइन कर दिया। तो जिस दिन इनको साइन किया गया वो डेट डिसाइड की गई इनैक्टमेंट डेट। तो इन तीनों ही कानूनों को एक ही पर्टिकुलर डेट पर इनैक्ट किया गया है और उस डेट को हम कह रहे हैं twenty fifth of December 2023। Now question is this कि भाई ये जो तीनों लॉज हैं ये लागू कब से होंगे? तो इस रेफरेंस में मैं आपको कहना चाहता हूं कि अभी जल्दी में ही इसकी एनफोर्समेंट डेट डिसाइड की गई है और वो है आपका फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024। लेकिन इसको समझने से पहले थोड़ी काम की बात समझिए। जब आप बीएनएस 2023 की सेक्शन 1 सब सेक्शन 2 को पढ़ते हो तो उसमें लिखा हुआ है कि बीएनएस उस पर्टिकुलर डेट को एनफोर्स हो जाएगा जिस पर्टिकुलर डेट को सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई कर देगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में एक नोटिफिकेशन पास किया है और उस नोटिफिकेशन को पास करने की पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आई है बीएनएस 2023 की सेक्शन 1 सब सेक्शन 2 से, और उसने नोटिफाई कर दिया है कि बीएनएस को हम फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 से एनफोर्स करेंगे। लेकिन साथ ही साथ नोटिफिकेशन में यह भी लिखा है कि बीएनएस की सेक्शन 106 क्लॉज 2 एनफोर्स नहीं की जाएगी। ठीक है, दूसरे कानून की बात करते हैं जिसका नाम मैंने आपको पहले ही बताया है, बीएनएसएस भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, जो कि एक प्रोसीजरल लॉ है। इसकी सेक्शन 1 क्लॉज 3 में भी ये प्रोविजन था कि जब ऑफिशियल गैजेट में सेंट्रल गवर्नमेंट ये डेट डिसाइड कर देगी कि किस डेट से इस कानून को एनफोर्स किया जाएगा, ठीक है, उस पर्टिकुलर डेट से ये कानून एनफोर्स हो जाएगा। तो सेक्शन 1 क्लॉज 3 से पावर ड्राइव करके सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाई कर दिया है कि बीएनएसएस 2023 को भी हम फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 से एनफोर्स करेंगे। And it is very similar with BSA. तो बीएसए 2023 जब आप देखेंगे तो उसका सेक्शन 1 सब क्लॉज 3 आप पढ़िएगा तो वहां पर भी ये पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को दी गई कि आप उस डेट को डिसाइड कर सकें जिस डेट पर आप ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई कर पाएं कि किस डेट से बीएसए एप्लीकेबल होगा। तो बीएसए की सेक्शन 1 क्लॉज 3 को बेस बनाकर पावर ड्राइव करके सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाई कर दिया है कि भाई बीएसए 2023 को हम फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 से एनफोर्स करेंगे। नाउ क्वेश्चन इज दिस कि भाई ये थ्री new लॉज हैं, इन थ्री new लॉज ने हमारे पुराने किन कानूनों को रिप्लेस कर दिया और उन्हें रिपील कर दिया और ऐसा प्रोविजन कहां है? तो मैं बता देना चाहता हूं कि जब आप बीएनएस को पढ़ोगे तो बीएनएस ने रिपील किया आपकी आईपीसी को, इंडियन पीनल कोड 1860 का एक लॉ था जिसका एक्ट नंबर 45 ऑफ 1860 था, इसको रिपील किया है बीएनएस की सेक्शन 358 क्लॉज 1 ने। 358 क्लॉज 1 ऑफ बीएनएस ने साफ-साफ लिखा कि भाई जिस दिन से ये कानून लागू हो जाएगा, दैट मींस बीएनएस लागू हो जाएगा, उस दिन से आईपीसी रिपील हो जाएगी। तो रिपीलिंग का प्रोसेस कहां पर दिया हुआ? 358 क्लॉज 1 में। साथ ही साथ जब आप बीएनएस के साथ साथ आप देखोगे बीएनएस, बीएनएसएस को, तो इसको भी हम जब देखेंगे तो इसकी जो सेक्शन है 531 क्लॉज 1, उसने आपके पुराने कानून को जिसका नाम था सीआरपीसी 1973 का ये एक्ट, अ, मतलब कानून था, और इस 1973 के जो कानून है सीआरपीसी का, इसका एक्ट नंबर था 2 ऑफ 1974, इसको भी इस पर्टिकुलर सेक्शन ने आपका रिपील कर दिया। और तीसरी बात आती है बीएसए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम, इसने इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 को रिपील कर दिया, और ऐसा प्रोविजन बीएसए की सेक्शन 170 क्लॉज 1 में लिखा हुआ है। नाउ क्वेश्चन इज दिस कि इन तीन नए कानून के आने के बाद अब समझना यह है कि इनकी आप स्टडी कैसे करोगे। तो मैं एक छोटी सी बात आपको बता देना चाहता हूं कि चाहे आप न्यायिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप सेमेस्टर्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एडवोकेट हैं, चाहे आप प्रोफेसर हैं, आपको पुराने कानून के साथ साथ नए कानूनों का भी अध्ययन करना चाहिए। ये नहीं है कि ये न्यू कानून आ गए हैं तो इनके आने से पुराने वाले को आप छोड़ देंगे या पुराने वाले को नहीं पढ़ेंगे। आपकी तैयारी तब बहुत अच्छी हो सकती है जब आप ओल्ड लॉज के साथ साथ में न्यू लॉज को देखें कि भाई एडिशन, मॉडिफिकेशन, डिलीशन, है ना, सब्स्टिट्यूशन कहां कहां किया गया। और एक छोटी सी संक्षिप्त जानकारी और दे दूं मैं आपको कि जो बीएनएस है ये आपका सब्सटैंटिव क्रिमिनल लॉ है, ऑफेंसेस को डिफाइन कर रहा है और इनका पनिशमेंट प्रिस्क्राइब कर रहा है, ठीक वैसे ही जैसे आपका आईपीसी करता था। अब इन दोनों में तुलना मैं करके बता दूं आपको, जहां आपकी आईपीसी में 23 चैप्टर्स थे, 511 सेक्शंस थी, अब नए कानून के हिसाब से देखा जाए तो बीएनएस के अंदर केवल और केवल 20 चैप्टर्स हैं और 358 सेक्शंस हैं।
दूसरे कानून की अगर हम बात करते हैं तो बीएनएस के साथ बीएनएसएस को जब आप देखोगे तो इसने रिप्लेस किया किसको? सीआरपीसी को। अब सीआरपीसी के अंदर आपका 37 चैप्टर्स हुआ करते थे और 484 सेक्शंस हुआ करती थी। लेकिन new law जो कि एक प्रोसीजरल लॉ है जिसने पुराने प्रोसीजरल लॉ को रिप्लेस कर दिया, उसके अंदर 39 चैप्टर्स हैं और 531 सेक्शंस हैं। लास्ट कानून की बात कर लें हम लोग, जिसका नाम बीएसए है, ठीक है। इसने आपके पुराने लॉ को, जिसका नाम इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 है, इसका एक्ट नंबर 1 ऑफ 1872 था, उसको रिप्लेस कर दिया और उस कानून के अंदर 11 चैप्टर्स हुआ करते थे और 167 सेक्शंस हुआ करती थी मैक्सिमम। और नए कानून के हिसाब से आप देखोगे तो बीएसए में आप पाएंगे कि 12 चैप्टर्स हैं और साथ ही साथ मैक्सिमम 170 सेक्शंस हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, ST PETER'S LAW ACADEMY के साथ बने रहिएगा। धन्यवाद।